प्यारे बच्चों, सभी को नमस्कार और सभी को गुड मॉर्निंग। मैं उदित गुप्ता आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel online study point पर। साथियों देखिए, आज तीन अप्रैल हो गई है और आज current affairs देखेंगे सबसे ज़बरदस्त, सबसे धमाकेदार तरीके से, और आप कुछ बहुत कुछ नया सीखने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है आपके ऑल एग्जाम्स के लिए साथियों, चाहे आप कोई भी गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। चलिए फिर इस क्लास को स्टार्ट करते हैं, और वीडियो अगर अच्छी लगेगी तो हमेशा की तरह प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा ताकि आपको इसी तरह से रेगुलर नोटिफिकेशन मिलता रहे, और लास्ट में शेयर जरूर करिएगा, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा बेहतरीन सेशन साथियों। और आगे बढ़ने से पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दूं, काफ़ी ज़रूरी है। देखिए साथियों, आप में से कई बच्चे बोल रहे थे कि सर एक जनरल साइंस की ऐसी वीडियो लाइए ताकि पाँच सौ प्रश्नों की एक सीरीज में लेकर आया हूं, ताकि यहां से एक भी प्रश्न बाहर न जाए। साथियों पाँच सौ प्रश्नों की सीरीज में सात अप्रैल को शाम को सात बजे कराऊंगा, लगातार लाइव क्लास होगी। जितने भी बच्चे देख रहे हैं प्लीज़ आप लोग शाम को सात बजे सात अप्रैल को जरूर आइएगा, डेली मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा, ठीक है। और जाके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वाली वीडियो शेड्यूल कर दी गई है साथियों। चलिएगा, मैराथन क्लास रहेगी और डेली आपकी शाम को सात बजे तो लाइव क्लास साइंस की पचास प्रश्नों की चली रही है, उसमें भी आप लोग जरूर आया करिए साथियों। पीडीएफ फाइल के लिए एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा और Telegram channel, WhatsApp channel join कर सकते हैं, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आज डेली मोटिवेशन में आज मैं आपको कुछ अपने तरीके से बता रहा हूं, विद्यार्थियों के लिए कुछ जरूरी फैक्ट है जो आपको जरूर साथियों फॉलो करना चाहिए। एक अगर आप अच्छे स्टूडेंट हैं, अगर आप सफल होना चाहते हैं तो इन बातों को जरूर ध्यान रखिएगा। खुद पर यकीन रखिए, कहने का मतलब है कि आप अपने ऊपर भरोसा रखिए। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो यकीन रखिए कि आपको सफलता पक्का मिलने वाली। कभी कभी मानता हूँ निराशा आ जाता है, हताशा हो जाती है। विचारों में स्पष्टता होनी चाहिए। कहने का मतलब ये है कि आप जो भी तैयारी करें उसके लिए आपको खुल के जो है पूरा तैयारी करना है, कंफ्यूज नहीं होना, इधर उधर की बुक्स नहीं भटकना है। एक ही बुक पढ़िए, बार बार पढ़िए, रिवीजन करिए। और धैर्य बहुत जरूरी है। अगर आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर लाइफ में किसी भी चीज़ की बात हो, उसमें आपको पेशेंस यानी धैर्य का होना बहुत आवश्यक है। कई बार ऐसा होता है कि हम दो साल, तीन साल, चार साल लगातार तैयारी कर रहे हैं, लेकिन उसमें हमें लगातार असफलता मिलती है, जिससे हम निराशा के अंदर डूब जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं। लेकिन आपको अगर धैर्य रखेंगे और अगर ईमानदारी के साथ आप मेहनत कर रहे हैं तो आपके धैर्य का जो सब्र का फल है वो बहुत मीठा होगा और बहुत ही अच्छा लगेगा आपको जब आपको सफलता मिलेगी। अनावश्यक चीज़ों को नज़रअंदाज करने की आपके अंदर कैपेसिटी होनी चाहिए। यानी कि अगर आप कोई भी ऐसा रिलेटिव है, आपको दोस्त है, ऐसे कई लोग हैं जो ताने मार रहे हैं आपको लगातार समाज में, उनको इग्नोर करिए, जस्ट इग्नोर करिएगा। तैयारी करते समय निरंतर अति आवश्यक है। भले आप रोज तीन से चार घंटे पढ़े, लेकिन रोज पढ़ाई करें। मैं आपको डेली अपने रेगुलर क्लास में बोलता हूँ।
कि कंटिन्यूटी यानी निरंतरता, किसी भी कार्य में अगर आप सफल होना चाहते हैं, किसी भी कार्य में आपको निरंतरता होना बहुत आवश्यक है साथियों, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। और विफलता सहन करने की शक्ति साथियों एक बहुत कड़वा सच है, लेकिन आपको एक घूंट पीना पड़ेगा। मैं समझता हूं आप मान लीजिए दो साल तीन साल तैयारी करिए, छः महीने एक साल तैयारी कर रहे हैं और आप सफल नहीं हो रहे, कोई भी एग्जाम दे रहे हैं आप क्रैक नहीं कर पा रहे हैं, उसको आप क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं, तो उसके अंदर आपको एक कैपेसिटी होनी चाहिए, ठीक है, कि आप उसको जो है उससे उभर सकिए। नहीं किसी को लेके दिन रात सोच रहे अरे यार ये तो मेरा वाला एग्जाम चला गया, कि कब तक तैयारी करूं, अब क्या होगा, ये सारी चीज़ें आपको नहीं करनी है। क्या छोड़ना है और क्या पढ़ना है ये जानना भी बेहद जरूरी है आपको, कि आपको एग्जाम में जैसे अब इतनी मोटी मोटी बुक्स आती है या फिर लगातार दस दस घंटे की क्लास चलती है या फिर मतलब कुछ भी आप पढ़ते जा रहे हैं, तो वो जरूरी है आपको क्या पढ़ना चाहिए क्या नहीं पढ़ना चाहिए वो मैं बताऊंगा आपको। मैं एक टीचर हूं, ये सारी चीज़ें मैं कर चुका हूं और ये सारी चीज़ें मैं फेस कर चुका हूँ, स्टूडेंट लाइफ से गुजर चुका हूँ मैं, ये सारी चीज़ें जानता हूँ, इसलिए मैं आपके लिए लिखा हूँ ये सारी चीज़ें विद्यार्थी स्टूडेंट्स के लिए, सभी के लिए, हालांकि ये लाइफ में जरूरी है, ठीक है। चलिए, अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपका ये क्लास कैसा लगा। चलिए देखते हैं साथियों trending current affairs quick revision देखेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। चलिएगा स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है देखिएगा बच्चों। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, हाल ही में कहाँ के प्रसिद्ध सांझी क्राफ्ट को जी I tag दिया गया है? जी I tag क्या होता है? जियोग्राफिकल इंडिकेशन, भौगोलिक संकेतक हिंदी में कहते हैं। तो सांझी क्राफ्ट का जी I tag दिया गया, इसका कहाँ का है? मथुरा। मथुरा यू पी में आता है और यहाँ के प्रसिद्ध जो है सांझी क्राफ्ट को जी I tag दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, फिक्की महिला संगठन के इकतालीसवां राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? यानी कि फिक्की का महिला संगठन नए जो है अध्यक्ष कौन बनाई गई हैं? तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, जय श्री दास वर्मा। याद रखिएगा बच्चों, फिक्की के नए अध्यक्ष बन गई जय श्री दास वर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मियामी ओपन में पुरुष डबल्स का खिताब किसने जीता है? उत्तर हो जाएगा रोहन बोपन्ना और मैथ्यू एडवेन एबडेन जो है ये मियामी ओपन में डबल्स पुरुष डबल्स का खिताब जीत लिया है। और जवाहरलाल यूनिवर्सिटी की शिक्षक संघ के अध्यक्ष से निर्वाचित किया गया है साथियों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मीनाक्षी सुंदरियाल को हाल ही में जे एन यू यूनिवर्सिटी का शिक्षक संघ का नया चेयरमैन बना दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज का चीफ किसे नियुक्त किया गया है? पवन दावलूरी को दावलूरी को नियुक्त किया गया है, ठीक है। चलिए तो ध्यान रखिएगा। अब देखते हैं आज का बेहतरीन current affairs, कॉपी पेन लेके बैठ जाइए एक अच्छे स्टूडेंट की तरह, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन पढ़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है साथियों। इलेक्ट्रॉनिक्स और मैकेनिकल इंजीनियर्स के तैंतीसवें महानिदेशक किसने पदभार ग्रहण किया है? तो इलेक्ट्रॉनिक्स और मैकेनिकल इंजीनियर्स का तैंतीसवां पदभार किसने ग्रहण कर लिया है साथियों? जे एस सिदाना। किसने ग्रहण किया है? जे एस सिदाना। ये सारी चीजें आपको नोट कर लेनी है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में नियुक्ति से रिलेटेड प्रश्न पूछा जाता है। बाकी ऑप्शन भी डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले आपको मैं बता दूं इस क्वेश्चन के बारे में, तो लेफ्टिनेंट जनरल हैं। देखिएगा एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे याद रखिएगा, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ पर स्थित है साथियों? खड़कवासला में है। ये इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी एग्जाम में प्रश्न बनता है।
और ये वह उन्नीस सौ पचासी में जो शामिल हुए थे जे एस सिदाना, इनको जो है तैंतीसवां महानिदेशक बनाया गया है आपका इलेक्ट्रॉनिक्स और मैकेनिकल इंजीनियर का जो है, ठीक है। तो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है साथियों आपको यहाँ से नोट कर लेने हैं, इंपॉर्टेंट है। चलिएगा, देखिए यहाँ पर दलजीत सिंह चौधरी की बात की जाती है, एस एस बी के जो है वर्तमान में कौन है, प्रमुख हैं। सशस्त्र सीमा बल इसका फुल फॉर्म होता है। नितिन अग्रवाल ये जो है साथियों वर्तमान में बी एस एफ के प्रमुख हैं। बी एस एफ का फुल फॉर्म होता है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। प्यारे साथियों बी एस एफ की स्थापना कई बार एग्जाम में पूछा जाता है बच्चों, नोट कर लीजिएगा। उन्नीस सौ पैंसठ एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को बी एस एफ की स्थापना की गई थी साथियों, एग्जाम में बार बार पूछा था। अनीश दयाल सिंह ये जो हैं सी आर पी एफ, ठीक है, सी आर पी एफ के जो हैं ये वर्तमान में सी आर पी एफ के वर्तमान में महानिदेशक है साथियों, ठीक है, अनीश दयाल सिंह, यानी कि हिंदी में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, इंग्लिश में सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, ठीक है, अनीश दयाल सिंह है, ठीक है। सी आर पी एफ की स्थापना कब हुई थी साथियों? नाइनटीन थर्टी नाइन में हुई थी। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है, सारे पॉइंट नोट कर लीजिएगा। एग्जाम में बी एस एफ का, सी आर पी एफ का ऐसा पूछ लेता है महानिदेशक और वर्तमान प्रमुख कौन है, ठीक है, क्लियर है ना सारी चीजें। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। हाँ देखिए, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के बारे में आज जानेंगे। यहाँ से आपको एग्जाम में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में प्रश्न देखने को मिलते हैं कई बार, नोट करिएगा साथियों। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यह एक भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र की एरोस्पेस और रक्षा कंपनी है जिसका मुख्यालय साथियों बेंगलुरु में है, कर्नाटका की राजधानी बेंगलुरु में। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चालीस में और इसके अध्यक्ष हैं सी वी अनंत कृष्णम, इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं, ठीक है। देखिएगा जो H A L F H F twenty four Marut लड़ाकू बम वर्षक भारत में निर्मित पहला स्वदेशी लड़ाकू विमान था, ठीक है, इसको इसी ने बनाया था, एच ए एल के द्वारा काफ़ी जो है नियुक्त किया जाता है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड इसका फुल फॉर्म होता है। फिर है कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड के बारे में जरूर जानिए साथियों। यह भारत में सबसे बड़ी जहाज निर्माण सुविधा है, उन्नीस सौ बहत्तर में स्थापित किया गया था। इसके अध्यक्ष हैं मधु एस नायर। तो दोनों जो मैंने संस्था बताई साथियों, दोनों को आपको नोट कर लेना है, एग्जाम में जो है प्रश्न यहाँ से बार बार पूछे जाते हैं साथियों, ठीक है। चलिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए, मियामी ओपन दो हज़ार चौबीस का पुरुष युगल खिताब किस जोड़ी ने जीता है? उत्तर हो जाएगा आपका Miami open Matt add एडबेन एबडेन तथा रोहन बोपन्ना ने मियामी ओपन दो हज़ार चौबीस का पुरुष युगल, ठीक है, मेंस डबल का खिताब जीत लिया है इन दोनों ने, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि भारत के रोहन बोपन्ना इसमें शामिल हैं, टेनिस खिलाड़ी हैं रोहन बोपन्ना, अपने ऑस्ट्रेलियाई साथी मैट एबडेन के साथ में जो है पुरुष युगल खिताब जीत लिया है, ठीक है। एक चीज और नोट कर लीजिएगा, बोपन्ना ने सबसे उम्रदराज ए टी पी मास्टर्स एक हज़ार चैंपियन बने रहने का अपना रिकॉर्ड तोड़ दिया है, ठीक है। चलिए स्पोर्ट्स रिलेटेड बात हो रही थी साथियों इस प्रश्न में, स्पोर्ट्स रिलेटेड मैं आपको सारे अभी तक के वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूरा रिवीजन करा देता हूं। आई सी सी वर्ल्ड कप विजेता जो दो हज़ार तेईस में हुआ था ऑस्ट्रेलिया ने जीता था भारत को हराकर, याद रखिएगा। फाइनल मैच नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला गया था। पॉली उमरीगर पुरस्कार दो हज़ार चौबीस दिया गया शुभमन गिल को, बी सी सी आई द्वारा दिया जाता है। पॉली उमरीगर पुरस्कार शुभमन गिल को दिया गया है। वर्तमान में गुजरात टाइटंस के कैप्टन भी हैं। और शुभमन गिल से याद करिए आप लोग, पंजाब स्टेट का इनको आइकन बनाया गया, स्टेट आइकन बनाया गया है लोकसभा चुनाव के लिए, भारत निर्वाचन आयोग ने बनाया है। ऑस्ट्रेलियन ओपन दो हज़ार चौबीस विजेता हैं जानिक सिनर। एफ I H पुरुष वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस का विजेता कंट्री है नीदरलैंड। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछेगा, खेलो इंडिया युवा गेम्स में कौन सा राज्य जो है विजेता रहा, टॉप पर रहा? महाराष्ट्र। विजय हजारे ट्रॉफी दो हज़ार चौबीस के विजेता है हरियाणा, ठीक है, विजय हजारे ट्रॉफी। भारतीय ओलंपिक के नए सी ई ओ बने हैं रघुराम अय्यर। भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी बन गए हैं रमेश बाबू, ठीक है। विजय हजारे ट्रॉफी आपकी ये क्रिकेट से रिलेटेड है, ऐसा प्रश्न भी पूछ सकता है किससे रिलेटेड है, तो याद रखिएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है बच्चों, कांगो की पहली महिला प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? क्योंकि साथियों प्रश्न इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये पहली महिला प्रधानमंत्री उस देश की बनी है, कांगो देश की। इनका नाम है जूडिथ सुम सुमिनवा तुलुका, ठीक है, काफी खतरनाक टाइप का नाम है, मतलब जूडिथ। आप क्या याद रखिए, सुमिनवा, सुमिनवा जो है बन गई है कांगो की नई पी एम। सुमिनवा, सुमि सुमन से याद रखते हैं, सुमिनवा जो है कांगो की नई पी एम बन गई हैं। आपके Simon Harris, Luis Mento. Simon Harris अभी आपको याद होगा, ये आयरलैंड के जो है, अभी कल के क्लास में पढ़ाया था मैंने, याद करिए, भूल गया आप लोगों को। आयरलैंड के जो है आपके सबसे कम उम्र के पी एम लगभग बने, सैंतीस वर्ष के। लुइस मेंटो साथियों हाल ही पुर्तगाल के नए पी एम बनाए गए हैं, लुइस मेंटो, ठीक है, पुर्तगाल के। चलिएगा, तो अफ्रीका देश, अफ्रीकी देश है कांगो, इसकी राजधानी याद रखिए किशांका इसकी कैपिटल है साथियों। यहाँ पर काफी थोड़ा सा जो है मतलब यहाँ पर विवाद वगैरह चल रहा है, तनाव का माहौल है। तुलका की नियुक्ति ऐसे समय हुई जब रवांडा की सीमा से लगे क्षेत्र में तनाव का माहौल है, तो याद रखिएगा, चर्चा में भी है। राजधानी याद रख लीजिएगा, और पहली पी एम बनी है महिला, इसलिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टी ट्वेंटी यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट में सात हजार रन बनाने वाले पहले भारतीय विकेट कीपर बन गए एम एस धोनी, ठीक है, एम एस धोनी बन गए हैं, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिएगा, पी आई बी का प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? पी आई बी यानी कि प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, ठीक है, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो का मुख्य डायरेक्टर जो है किसको बना दिया गया है? आपका शेफाली बी शरण को बनाया गया है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा साथियों, ठीक है। चलिएगा, पी आई बी की प्रिंसिपल जनरल के रूप में बी शरण ने पदभार ग्रहण किया है। ये उन्नीस सौ नब्बे बैच के ऑफिसर हैं, इतना आपको नहीं ध्यान रखना, ये जरूर जानिए। पी आई बी जो है आपकी गवर्नमेंट जो नीति होती है उसका प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की जानकारी प्रसारित करने के लिए भारत सरकार की नोडल एजेंसी है।
फैक्ट चेक भी करती है, जैसे कई बार कुछ चीज़ें वायरल हो जाती हैं गलत तरीके से, जो गलत रहती हैं, तो फैक्ट चेक भी करता है। पी आई बी से ही सारी चीज़ें, पी आई बी से ही मैं करंट अफेयर्स भी निकालता हूँ आपका डेली का, ए I R से करंट अफेयर्स निकालता हूँ। नेक्स्ट देखिए फिक्की, फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन की राष्ट्रीय अध्यक्ष रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है साथियों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Jayashree Das Verma, option C correct answer हो जाएगा। फिक्की का फुल फॉर्म आपको जरूर पता होना चाहिए साथियों। फिक्की का फुल फॉर्म है Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry. क्या है? Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry. यह एक जो है गैर सरकारी व्यापार संघ है ये, और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्ताईस में फिक्की की। इसकी स्थापना किसने की थी? घनश्याम दास बिरला और पुरुषोत्तम दास ठाकुर ने की थी साथियों। इसके सदस्य एस एम ई और बहुराष्ट्रीय कंपनियों सहित निजी और सार्वजनिक दोनों कारपोरेट क्षेत्र के हैं। इसका मुख्यालय याद रखिएगा बच्चों, नई दिल्ली के अंदर इसका हेडक्वार्टर स्थित है, ठीक है। फिक्की का लेडीज ऑर्गेनाइजेशन का इकतालीसवां राष्ट्रीय अध्यक्ष जयश्री जयश्री दास वर्मा को जो है बनाया गया है, ठीक है। तो इतना पॉइंट आपको नोट कर लेना। ये देखिए फोटो में, तो फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन की राष्ट्रीय अध्यक्ष रूप में किसको बना दिया गया साथियों? जयश्री दास वर्मा को। नोट करते चलिएगा सारी चीजें करंट अफेयर्स का आपने कॉपी में, ठीक है। चलिएगा अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सातवां क्या है? हाल ही में किसे न्यू इंडिया इंश्योरेंस का अगला सी एम डी यानी चीफ मैनेजिंग डायरेक्टर चुना गया है न्यू इंडिया इंश्योरेंस कंपनी का? तो साथियों राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका गिरिजा सुब्रमण्यम। गिरिजा सुब्रमण्यम को साथियों आपका न्यू इंडिया इंश्योरेंस का अगला सी एम डी बना दिया गया है। नोट करिए कॉपी में। नवीन जिंदल के बारे में नोट करिए कॉपी में, इनको Indian Steel Association Indian Steel Association का नया अध्यक्ष बनाया गया है। इंडियन स्टील एसोसिएशन का नया अध्यक्ष बनाया गया है साथियों, ठीक है, नया अध्यक्ष बनाया गया है। बी साईराम बने हैं हाल ही में साथियों आपके एन सी एल एन सी एल के आपके नए प्रमुख बने हैं। एम बी राव हाल ही में भारतीय bank association Indian bank association के इंडियन इंडियन बैंक एसोसिएशन के जो है आपके इंडियन बैंक एसोसिएशन के आपके क्या बने हैं, ये नए अध्यक्ष बने हैं एम बी राव, ठीक है। बाकी ऑप्शन भी मैं आ, कोशिश करता हूं आपको रिवीजन करा दूं, ठीक है ना। चलिएगा, ये है देखिए आपकी गिरिजा सुब्रमण्यम, इनको जो है New India Insurance Company Limited का बना दिया गया है। देखिए न्यू इंडिया इंश्योरेंस कंपनी के बारे में जान लीजिए साथियों, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उन्नीस में, सर दोराबजी टाटा जी ने की थी। यह सामान्य बीमा व्यवसाय राष्ट्रीयकरण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के प्रावधानों के अनुसार उन्नीस सौ बहत्तर में राष्ट्रीयकृत हुआ था। इसका जो प्रधान कार्यालय मुंबई में है और भारत की सबसे बड़ी सामान्य बीमा कंपनी है ये। इससे पहले जो है साथियों, इनका जो नाम है गिरिजा सुब्रमण्यम, इससे पहले इन्होंने एग्रीकल्चर इंश्योरेंस कंपनी की वर्तमान चेयरपर्सन एम डी, इनको अब न्यू इंडिया इंश्योरेंस का अगला सी एम डी के रूप में बनाया गया है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए साथियों, ये क्वेश्चन आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पक्का पूछे जाएगा। इसका सारा का सारा ऑप्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिएगा, भारत की पहली आपकी जो है ए आई आधारित फिल्म का नाम क्या है साथियों? भारत की पहली ए आई आधारित फिल्म का नाम है साथियों ई राह। ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। हिंदी फिल्म है ये। व्योममित्र, होमोसेपेटन आइरिस, इसके बारे में कुछ आइडिया है आपको, ये क्या चीज़ है? आइडिया है, हालांकि मैं बता चुका हूं अपने क्लास में, रेगुलर क्लास जो मेरे स्टूडेंट हैं उनको याद होगा, तो इसके बारे में चर्चा कर लेंगे। पहले जान लेते हैं ये ए आई आधारित फिल्म यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है। तो ये देखिए, ये फिल्म का पोस्टर आप देख सकते हैं। मैं फ्री में इसका जो है फ्री में प्रमोशन कर रहा हूँ, ठीक है। हाल के दिनों में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में काफ़ी चर्चा हो रही है। इस विषय पर बनी पहली फिल्म ईराह का ट्रेलर और गाना लॉन्च मुंबई में हो चुका है। फिल्म में रोहित बोस रॉय, राजेश शर्मा, करिश्मा कोटक और रक्षित भंडारी इसमें प्रमुख भूमिकाओं में से हैं, ठीक है। चलिए, big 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 film media द्वारा निर्मित और सैम भट्टाचार्य जी द्वारा निर्देशित यह फिल्म चार अप्रैल को लगेगी सिनेमाघरों में, आप लोग जा सकते हैं। मैं फ्री में प्रमोशन कर रहा हूँ, कोई इसका मैंने चार्ज नहीं लिया है, ठीक है ना। तो ये देखिए, ये ईराह को देख सकते हैं, भारत की पहली ए आई आधारित फिल्म का नाम है ईराह। व्योममित्र के बारे में अगर बात करें तो भारत का पहला साथियों ह्यूमनाइड ह्यूमनाइड रोबोट है। इसको अंतरिक्ष में भेजा जा रहा है, गगनयान गगनयान जो होगा उसमें भेजा गया है। भारत का पहला ये ह्यूमनाइड रोबोट है, अंतरिक्ष में भेजा जा रहा है, इसका नाम है व्योममित्र। आपका होमोसेप एटम जो है साथियों, ये भारत का पहला जो है आपका सेप्टिक टैंक रोबोट बनाया गया है, भारत का पहला सेप्टिक टैंक रोबोट। आयरिस जो है ये आपकी भारत की पहली ए आई आधारित शिक्षिका बनी है, ए आई आधारित शिक्षिका बनी है केरल में, ठीक है। भारत का पहला ए आई आधारित शिक्षक कौन बना है? आयरिस इसका नाम है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे, ठीक है ना। चलिए अब देखिए कुछ की पॉइंट देख लेते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपका रिवीजन के तौर पर बहुत ही इंपॉर्टेंट है साथियों। करंट अफेयर्स में सारी चीजें आपको मैं रिवीजन कराता हूं। मिस वर्ल्ड दो हज़ार चौबीस की विजेता कौन है? ध्यान दीजिएगा, क्रिस्टीना पिजस्कोवा। किस देश की है साथियों? एग्जाम में पक्का पूछेगा। ये है चेक रिपब्लिक की। कहाँ की है? चेक रिपब्लिक की है साथियों, ठीक है, चेक चेक रिपब्लिक की है, याद रखिएगा। हरियाणा के नए सी एम बने हैं नायब सिंह सैनी, आपके मनोहर लाल खट्टर जी के स्थान पर। नाटो का बत्तीसवां सदस्य बन गए हाल ही में स्वीडन। सूरत डायमंड सू, सूरत डायमंड के हाल ही में अध्यक्ष जो हैं, सूरत डायमंड बोर्ड के जो हैं, सूरत डायमंड बोर्ड के अध्यक्ष बनाए गोविंद ढोलकिया। साथियों ध्यान दीजिए, गोविंद ढोलकिया को राज्यसभा से भी बी जे पी ने जो है राज्यसभा में इनको चुना गया है। एवेल पुरस्कार एवेल पुरस्कार दो हज़ार चौबीस जीता है मिशेल टेलाग्रैंड। राज्यसभा में गोविंद ढोलकिया बने हैं, ऐसी ढोलकिया करके कोई एक बने हैं राज्यसभा में चुने गए हैं, वो मुझे कंफर्म नहीं, एक बार आप लोग चेक कर लीजिएगा। अब यार इतनी चीज़ें मुझे नहीं याद रहती, मैं गूगल तो हूँ नहीं कि सारी चीज़ें याद हैं, कई बार कंफ्यूजन हो जाता है, ठीक है ना, तो एक बार चेक कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है। रणजी ट्रॉफी दो हज़ार चौबीस का विजेता बना है मुंबई साथियों, विदर्भ को हराया है। I P L इतिहास का सर्वाधिक रन किस टीम ने बनाया है? हैदराबाद, सनराइजर्स हैदराबाद ने बना, टोटल दो सौ सतहत्तर रन ठोक दिया था सनराइजर्स हैदराबाद ने, ठीक है ना।
चलिएगा, मुंबई इंडियंस के खिलाफ बनाया था। चलिए, तो ये सारी चीज़ें देख लीजिएगा। और यहाँ पर ये जो मैंने बताया सूरत डायमंड बोर्ड के नए अध्यक्ष गोविंद ढोलकिया तो बन गए, लेकिन राज्यसभा से जो है बीजेपी ने चुना है, तो अब गोविंद ढोलकिया या ढोलकिया नाम के कोई व्यक्ति हैं जो बने हैं, मुझे याद नहीं आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में पहला परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? साथियों ये पहला परमाणु शिखर सम्मेलन इसलिए इंपॉर्टेंट है आपका, ये ये बेल्जियम के अंदर जो है आयोजित किया गया है, तो राइट आंसर हो जाएगा इसका आपका बेल्जियम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बाल भेदभाव से निपटने के लिए विधेयक पारित करने वाला पहला देश कौन बन गया है साथियों? फ्रांस जो है राइट आंसर हो जाएगा। बाल भेदभाव से निपटने के लिए विधेयक पारित करने वाला पहला देश बन गया फ्रांस। कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्रांस से रिलेटेड क्वेश्चन, फ्रांस से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा। भारत का पहल भारत का यू पी आई अपनाने वाला भारत का यू पी आई अपनाने वाला आपका पहला यूरोपीय देश बना है। भारत का यू पी आई अपनाने वाला अपनाने वाला आपका पहला यूरोपीय देश बना है। क्या बना है? पहला यूरोपीय देश बना है, ठीक है, पहला यूरोपीय देश बना है फ्रांस, ठीक है। ये पॉइंट नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में इंपॉर्टेंट है। चलिए, और कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बता रहा हूँ। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में फ्रांस जो है टॉप पर रहा, भारत की रैंक इसमें थी पैंतीसवीं पैंतीसवें स्थान पर। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में नहीं नहीं पचासी नंबर पर रहा भारत, पैंतीस नहीं पचासी नंबर पर। डिजिटल वीजा की पेशकश करने वाला पहले यूरोपीय संघ जो है फ्रांस बना है। फ्रांस में तमिल कवि तिरुपतल्लबूर की प्रतिमा को उद्घाटन किया है। फ्रांस ने स्कूलों में महिलाओं के लिए अवाया पोशाक पहनने पर प्रतिबंध लगा दिया है, ठीक है। फ्रांस की राजधानी क्या है? पेरिस है। हाल ही में ए टी एम ए के नए अध्यक्ष कौन बने? भाई ये आत्मा आत्मा नहीं है ये, इसका फुल फॉर्म क्या है? आप लोग सोच रहे हैं आत्मा के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं, तो इसका फुल फॉर्म है साथियों आपका, इसके सबसे पहले अध्यक्ष देख लीजिए अर्नब बनर्जी, फिर हम बताते हैं कि जो है इसका फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। देखिए, automotive tyre manufacturers association, automotive tyre manufacturers association, ठीक है। दो हज़ार अठारह से कंपनी में चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर थे ये, और अब जो है आत्मा जो है ये यानी कि ए टी एम ए देश में टायर मैन्युफैक्चरर्स का ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर में गठित किया गया था। आपको बता दें कि इसमें Apollo tyres, J K tyres, CEAT, M R F जैसी कंपनियां इसमें शामिल हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर दिनकर अस्थाना को देखिए, कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट नियुक्तियां देख लीजिएगा। दिनकर अस्थाना को गाम्बिया में भारतीय उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। U N D R R का सहायक महासचिव कमल किशोर को बनाया गया। सदानंद दाते को साथियों हाल ही में नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का चीफ नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट करिएगा। अभय ठाकुर को म्यांमार में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है। हंस मिश्रा को यू पी एस सी में निदेशक बनाया गया है। साथियों हंस मिश्रा को नोट कर लीजिएगा। यू पी एस सी के जो वर्तमान में चेयरमैन है साथियों डॉक्टर मनोज सोनी है, ठीक है ना। चलिएगा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत का सबसे अधिक माल ढुलाई वाला बंदरगाह कौन बना है? यानी कि सर्वाधिक माल ढुलाई किस बंदरगाह से होती है? पारादीप बना है ये। कहाँ पर स्थित है साथियों? ये ओडिशा में स्थित है साथियों। सर्वाधिक जो है माल ढुलाई वाला बन गया है बंदरगाह ओडिशा में, पारादीप। कोचीन बंदरगाह ये है भारत का प्राकृतिक बंदरगाह है साथियों। क्वेश्चन एग्जाम में यहाँ से पक्का बनता है। भारत का प्राकृतिक बंदरगाह बन गया है ये आपका, ठीक है। और आपका जो नेक्स्ट है, विशाखापट्टनम में भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है साथियों। भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है बच्चों? नोट कर लीजिएगा, सबसे गहरा बंदरगाह आपका एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बार बार बनता है। मुंबई जो है आपका ये भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है, ठीक है, सबसे बड़ा बंदरगाह है मुंबई, ठीक है। चलिएगा, तो ये सारे विशाखापट्टनम आपका आंध्र प्रदेश में स्थित है, ठीक है। कोचीन आपका केरल में स्थित है, ये भी नोट कर लीजिएगा। पारादीप उड़ीसा में, मुंबई तो आपको पता है महाराष्ट्र में है, ठीक है, महाराष्ट्र में। चलिए, तो इसका ऑप्शन है राइट आंसर हो जाएगा। उड़ीसा से रिलेटेड फैक्ट बता दूं आपको, भारत का पहला स्किल इंडिया सेंटर बनाया गया हाल ही में संबलपुर उड़ीसा में, ठीक है। चलिए, तो ये नोट कर लीजिएगा, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। पूर्वी तट पर है, आप सबको पता है, ठीक है। यह महानदी और बंगाली खाड़ी के संगम पर है, नोट कर लीजिए, ठीक है। इतना इंपॉर्टेंट, जितना इंपॉर्टेंट होता है उतना मैं बता देता हूँ, ज़्यादा दुनिया भर का कंटेंट पढ़ने से भूल जाएगा, इससे बेहतर है उतना पॉइंट याद रखिए जो जरूरी है एग्जाम के लिए, ठीक है ना। चलिए रिवीजन करते हैं कल के current affairs का फटाफट तरीके से। देखिए पहला क्वेश्चन रिवीजन करिएगा, आंसर भी देते चलिए साथियों। आप लोग इसको टेस्ट की तरह भी सॉल्व किया करिए, ठीक है। टोटल जो भी नौ दस क्वेश्चन रहते हैं इसको टेस्ट की तरह सॉल्व करिए और कमेंट सेक्शन में बताइए आपने कितना स्कोर किया। पहला क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी में सात हजार रन बनाने वाले पहले भारतीय विकेट कीपर कौन बने, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए धोनी जो है साथियों, महेंद्र सिंह धोनी बन गए, उत्तर हो जाएगा ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट है, प्रेस सूचना ब्यूरो की नई महानिदेशक कौन बनी है? प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो की नई महानिदेशक कौन बन गई है, बताइए। उत्तर हो जाएगा शेफाली शरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में त्रिपुरेश्वरी मंदिर पेरा को जी I tag मिला है, यह किस राज्य का है साथियों? उत्तर हो जाएगा Tripura, option A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष ओडिशा दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष ओडिशा दिवस एक अप्रैल को, उत्कल दिवस भी कह सकते हैं आप इसको। नेक्स्ट टाइम, हाल ही में पाकिस्तान क्रिकेट टीम की फिर से कौन कप्तान बनाए गए हैं? उत्तर हो जाएगा इसका बाबर आजम। बाबर आजम को पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का फिर से कप्तान बनाया गया है। आयरलैंड के सबसे युवा पी एम कौन बन गए हैं? साइमन हैरिस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइजर में भारत के अगले राजदूत कौन बनाए गए हैं साथियों? उत्तर हो जाएगा सीताराम मीना, नाइजर में भारत के अगले राजदूत। हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय संस्कृति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मीना चरांदा। हाल ही में किसने प्रतिष्ठित टाइम्स पावर आइकन दो हज़ार चौबीस अवार्ड जीता है? उत्तर हो जाएगा Vijay Jain, option B right answer हो जाएगा, ठीक है। तो पूरे नौ क्वेश्चन आपने कितना स्कोर किया नौ में से, कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर होमवर्क क्वेश्चन का भी आंसर करते चलिए। हाल ही में पी एम मोदी ने कहा सिंदरी फर्टिलाइजर प्लांट का उद्घाटन किया है, कमेंट सेक्शन में बताते चलिएगा, ठीक है।
और डेली कहता हूँ उसके बाद भी आप लोग नहीं आते हैं। शाम को डेली पाँच बजे वाली लाइव क्लास में क्यों नहीं आते आप लोग, क्या रीज़न है, कमेंट सेक्शन में बताइएगा। पढ़ाई करने के लिए बुला रहा हूँ ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए, आप नौकरी पा जाएं और आप खुशहाल जीवन जिए, उसके लिए भी नहीं आ रहे हैं, अब क्या किया जाए। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा दिन भर रील्स देखने के लिए आप लोगों के पास टाइम पर्याप्त रहता है, ठीक है, लेकिन नॉलेजेबल चीज़ें जिससे आप देख के आपकी नौकरी लग जाएगी वो चीज़ें आप लोग नहीं देखते हैं। कड़वी बात है, बुरी लगेगी, लेकिन मैं बोलूँगा क्योंकि मैं टीचर हूँ, मेरा काम है सच्चाई बताना, ठीक है। चलिए, तो डेली आपको शाम को पाँच बजे होती है, जरूर आया करिए। इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा अगर आपको कुछ भी अपडेट चाहिए तो, और टेलीग्राम फॉलो कर सकते हैं, और ये पीडीएफ है, आप इसको परचेज कर सकते हैं, स्कैनर भी दिया गया है, और सारी पीडीएफ फाइल अपडेट कर दी गई हमारी एप्लीकेशन पर। एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा प्यारे बच्चों। और प्लीज़ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके अपना जो है अटेंडेंस दीजिएगा और शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक, और सब्सक्राइब करके ही जाना है आपको, और अच्छा लगेगा तो कमेंट करके हौसला ज़रूर बढ़ाना है, ठीक है बच्चों। तो मिलते हैं शाम को पाँच बजे लाइव क्लास में, सारे बच्चे आइएगा ज़्यादा से ज़्यादा, जितने बच्चे देखते हैं आप लोग आते नहीं शाम को लाइव, मैं इंतज़ार करता हूँ, लेकिन बस वही चालीस पचास बच्चे, ठीक है। आज कम से कम बीस तीस बच्चे तो एक्स्ट्रा आइए यार आप लोग, डेली बोलता हूँ कम से कम डेली तो बढ़ाइए, धीरे धीरे आप लोग आइए। चलिए ठीक है, thank you so much, मिलते हैं शाम को पाँच बजे, तब तक के लिए हमें अलविदा और बाय बाय साथियों, जय हिंद जय भारत साथियों।